नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों फूल गोवी में कई प्रकार की रोग लगते हैं जिवानू जनित, विशानू जनित और इन रोगों का सही समय पर प्रबंध ना किया जाए इनके लक्षन को पहचान कर तो किसान भाईयों को अधिक हानी उठाना पड़ता है तो जी हां इस विशे पर यानि हम आज जानेंगे फूल गोभी में लगने वाले रोग और उनके प्रबंधन के बारे में इस विशे को लेकर आज हमारे बीच है डॉक्टर अंसार तो आईए उनसे जानकारी लेते हैं जो किसान भाई इसको लक्षण को देख करके उसमें परबंधन उसका आसानी से कर सकते हैं तो इसमें सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि पतियों के उपर गोल धबे रोग बनते हैं जिनको बड़ी आसानी से देखा जा सकता है उसमें हम लोग देखते हैं एक सर्कुलर रिंग बनता है और जिसको पर भूरे रंके रोएदार धब्बे दिखते हैं जो कि पत्यों और धबों के किनारे पर पीले रंके एक रिंग बननी शुरू हो जाती है तो इससे हम लोग काफी है तक पता लगा लेते हैं कि एक अल्टरनेरिया नामक फफून से होता है जो कि हम लोग देखते हैं अकसर गोभी की जो निचली पतिया होती है उनमें लक्षण ज्यादा दिखते हैं तो हम लोग देखेंगे कि ये जो है जो पतियां हम लोग देखते हैं कि पत्यों के जहां पर बने हुए उनके चारू तरफ जो है पीले रंग की एक धब बन जा रहे हैं तो यह हम लोग देख रहे हैं कि सारे सारे लक्षण यह ज्यादा तर निजली पत्यों पर दिख रही हैं और इनका अगर हम लोग अगर लेंटर नहीं कोई इसमें लगात कि जो संकर्मीत पत्यां हैं उनको खेट से फौरण हम लोग नीचे से तोड़कर के हटा दे और इन पत्यों को हम लोग हमेशा ध्यान लखें कि खेट के अंदर इन पत्यों को ना फेके इनको इक जिगह पे खेट में के कहीं किनारे कुछ अस्थान पर हम लोग उसको असल men to trouble करेंगी दूसरी जो इस जिसस्ते हैं धी हाकार के लक्षण देखते हैं जो कि यह पीले रंगी होते हैं और यह देखते देखते यह पूरी प्ती को अब नीचे की पत्तों में इस तरह ब्त इंक थी एकिकी अखर की फष्ण ş reicht आए और तरह की बिसक्रीणार हम बसकी भी है ऑर और यह आपका ब्रोकली है इन सबके अंदर इस टइप के लक्षड़ दिखते हैं इन में भी हम्वोग टेगते हैं कि किसान भाइं कि संभावित त्रिक्या हो सकता है कि जो पत्तियांग के घरीп उनसमें पॉरी फसल पर फैल जाता है जिसे फसल में इसमें काफिशान होता है कि जो इस तरह का लख्षन आगर हमको दिखता है पत्ति के अंदर पत्तियों को एकठा करके ःस जिसे और इसके अंदर हम लोग दवाओं का छड़काओं भी करेंगे, इसके अंदर हम लोग कापर आक्सी कॉलराइट तीन ग्राम परती लीटर की दवा मार्केट में उपलम्द होती है, तो इस दवा का जो है हम लोग एक ग्राम दवा तीन लीटर पानी के हिसाब से घोल बना करके इसमें हम लोग छड़काओं करेंगे, तो इससे काफी हद तक हमारा ये विवारी जो है रोख सकते हैं इन फसनों के अंदर तो किसान भाईयों आज के इस भाग में आपने फूल गोबी में लगने वाले दो मुख्य रोगों के बारे में जाना और अगर आप इस प्रकार से इनका प्रबंधन करते हैं तो आप अधिक मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं वैवसाइक तोर पर फूल गोबी में तो अगले दिन एक अलग विशे के साथ हम हाजिर होंगे, नमस्कार